हेलो फ्रेंड्स, आज हम नाइन्थ क्लास की बुक बीहाइव की poem no men are foreign written by JAMES KIRKUP के MCQs करेंगे। अगर आप इस पोएम की हिंदी एक्सप्लेनेशन या क्वेश्चन आंसर्स के बारे में जानना चाहते हैं तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर क्लिक करके ऐसा कर सकते हैं। आइए करते हैं इस पोएम के question answers. No men are strange, what do you mean by strange? No men are strange में एक वर्ड है स्ट्रेंज। आपको बताना है कि स्ट्रेंज का अर्थ इस पोएम में क्या लिया गया है। आपके ऑप्शन है नॉन, जिसको हम जानते हो, अननोन, जिसको ना जानते हो, फ्रेंड या फिर ऑल। तो इस पोएम में, इस लाइन में स्ट्रेंज का अर्थ है unknown. No man are unknown, कि कोई भी अननोन नहीं है, कोई भी अनजाना नहीं है। तो आपका बी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। सेकंड क्वेश्चन है, what is the rhyme scheme used in the poem no men are strange? No men are strange जो पोएम है इसमें राइम स्कीम बतानी है कि कौन सी राइम स्कीम यूज की गई है। A B A B, A B C D या नो राइम स्कीम या फिर ये सभी। तो सभी तो हो नहीं सकते क्योंकि कोई ना कोई तो राइम स्कीम होती ही है, लेकिन इस पोएम में कोई भी राइम स्कीम यूज नहीं की गई है। ये पोएम फ्री वर्स में लिखी गई है। फ्री वर्स का मतलब होता है कि किसी भी प्रकार की राइम स्कीम का यूज नहीं किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, beneath all uniforms a single body breathes, name the figure of speech used in this line. इस लाइन में आपको फिगर ऑफ स्पीच बतानी है कि कौन सी डिवाइस यूज की गई है, कौन सी पोएटिक डिवाइस का यूज है इसमें। आपके ऑप्शन है मेटाफर, एलिट्रेशन या फिर सी ऑप्शन देवा बोथ ए एंड बी या फिर सिमिली। तो इसमें मेटाफर और एलिट्रेशन दोनों का ही प्रयोग है, तो आपका सी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। प्रयोग कैसे आइए देख लेते हैं। ब बा की साउंड की वजह से एलिट्रेशन है, बॉडी ब्रीथ्स बीनीथ। और अगर हम मेटाफर की बात करें तो मेटाफर इसमें बीनीथ ऑल यूनिफॉर्म्स का यूज किया गया है। यूनिफॉर्म्स यहाँ पर यूज की गई है जो आर्मी पर्सन होते हैं, अलग-अलग देशों में अलग-अलग आर्मीज होती हैं और उनकी यूनिफॉर्म्स अलग-अलग होती हैं। तो यूनिफॉर्म्स का प्रयोग उनकी ड्रेस से किया गया है। मिलिट्री पर्सन से इसको कंपैरिजन अगर हम करें तो यहाँ पर मेटाफर है। अगर लाइक और एज का प्रयोग होता तो सिमिली होता, तो इसलिए यूनिफॉर्म वर्ड की वजह से मेटाफर और ब बा साउंड की वजह से एलिट्रेशन का प्रयोग है। आपका सी ऑप्शन करेक्ट आंसर है।
They too aware of sun and air and water, who are they. इसमें दे का प्रयोग है, तो दे किसके लिए प्रयोग हुआ है ये बताना है। अदर कंट्री पीपल, दूसरे जो our country people हमारे देश के लोगों के लिए, या फिर अदर कंट्रीज पीपल दूसरे देशों के लोगों के लिए, या फिर गॉड और गुडनेस, या फिर स्टार्स के लिए। तो दे का प्रयोग यहाँ पर दूसरे देशों के लोगों के लिए प्रयोग हुआ है, फॉरेनर्स के लिए यहाँ पर दे का यूज किया गया है। बताया गया है कि जो फॉरेनर्स हैं, जो दूसरे देश के लोग हैं, वे भी सन, एयर और वाटर का, अ, हमारी तरह ही प्रयोग करते हैं, इसके लिए वे भी अवेयर हैं, वे भी इनके बारे में जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the people of countries of, uh, other than ours are aware of dash. The people of countries other than ours, हमारे से जो दूसरे देश के लोग हैं, जो दूसरे कंट्रीज के लोग हैं, वे किस चीज़ से अवेयर हैं ये बताना है। सन, एयर, वाटर या फिर ऑल। तो ये लाइन तो हम पिछले क्वेश्चंस में कर भी चुके हैं कि they too aware of sun and air and water, तो इसलिए ये तीनों ही सही है, आपका डी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Which poetic device has been used in War's Long Winter Starved? War's Long Winter Stars में कौन सी डिवाइस का यूज किया गया है ये बताना है आपको। सिमली, मेटाफर, हाइपरबोले या फिर नन ऑफ these. तो इसमें मेटाफर का यूज किया गया है। वैसे तो अगर आप वा वा की साउंड देखो तो एलिट्रेशन का प्रयोग भी किया गया है, लेकिन एलिट्रेशन का इसमें ऑप्शन नहीं दिया गया है, इसलिए इसमें मेटाफर का प्रयोग है। और वो क्यों है? वार्स लॉन्ग विंटर स्टार्व, जो वॉर की कंपैरिजन है वो विंटर के साथ की गई है कि जिस प्रकार से विंटर में हम परेशान रहते हैं, हार्श विंटर हमें परेशान करती है, उसी प्रकार से वॉर भी डिस्ट्रक्शन लेकर के आता है, इसलिए इसमें मेटाफर का प्रयोग है। मेटाफर में भी हम कंपैरिजन ही करते हैं, तो वॉर की कंपैरिजन विंटर के साथ की गई है। What should be remember, poet क्या कहता है कि क्या याद रखना चाहिए? No men are strange, no countries foreign, both A and B, या फिर नन ऑफ these. तो पोइट यही कहता है कि नो मैन आर स्ट्रेंज और नो कंट्रीज फॉरेन, इसलिए सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर है। ए और बी दोनों सही है।
Where shall we all lie at the end of our life? जीवन के अंत में हम सब कहाँ जाते हैं, क्या करते हैं, कहाँ लाई करते हैं, ये बताना है। इन अ रूम, एक रूम में, on the roof, in the earth या फिर नन ऑफ these. तो यहाँ पर एट द एंड का मतलब है जब हमारी मृत्यु हो जाती है तो हम कहाँ मिल जाते हैं, कहाँ निवास करते हैं, कहाँ रहते हैं। तो सही ऑप्शन है इन द अर्थ, हम इस धरती में ही मिल जाते हैं जब हमारी मृत्यु हो जाती है। इसके बाद देखिए, who is the poet of the poem no men are foreign. इस पोएम के पोएट के बारे में बताना है कि किसने लिखी है, John Donne, JAMES KIRKUP, Phoebe Cary या फिर कमला दास। तो आपको पता है कि ये पोएम JAMES KIRKUP ने लिखी है, तो बी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। What are the people fed by, लोगों का पालन पोषण कैसे होता है, वे कैसे फीड करते हैं? Peaceful harvest, long winter, wars या फिर ऑल ऑफ these. तो पीसफुल जो हार्वेस्ट्स हैं, जो फसल उगाते हैं पीसफुल समय में, शांति के समय में, उन्हीं से लोगों का पालन पोषण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, what are the people starved by. अगर लोग भूखे मरते हैं तो कैसे मरते हैं, किन कारणों से मरते हैं? हार्वेस्ट्स, तो हार्वेस्ट्स तो लोगों का पालन पोषण ही करती है, हार्वेस्ट खा करके तो लोग जीवित रहते हैं। Long winter, both A and B या फिर नन ऑफ these. तो इसमें लॉन्ग विंटर को बताया है कि जो सर्दी का मौसम होता है, लॉन्ग विंटर होती है, विंटर हार्स होती है, उस समय पर लोगों के पास कुछ कमाने के ज़्यादा साधन नहीं होते और सर्दी से वे परेशान रहते हैं, तो वे सर्दी में भूखे मर सकते हैं। और लॉन्ग विंटर की कंपैरिजन यहाँ पर वॉर के साथ की गई है। जिस प्रकार वॉर के समय पे लोग डिस्ट्रक्शन का, तबाही का सामना करते हैं, उसी प्रकार से लॉन्ग विंटर में भी वे भूख का, हंगर का सामना करते हैं। How can the strength be won, अगर हमने पावर को जीतना है, स्ट्रेंथ को जीतना है, कैसे जीत सकते हैं? By hate, by power, by love या फिर नन ऑफ these. तो बाय लव, प्यार से हम स्ट्रेंथ को जीत सकते हैं। What is common in every land, every land से हमारा मतलब है कंट्री, हर कंट्री में क्या चीज कॉमन है? पावर, लाइफ, वॉर या ऑल।
तो हर देश में एक चीज़ कॉमन है और वो क्या चीज़ है? लाइफ। सभी लोग एक ही तरह से जीते हैं, तो life is common in every land. We are told to hate our dash. हमें हेट करने के लिए कहा जाता है, तो किससे हेट करने के लिए कहा जाता है? Our land, अपने देश से, ब्रदर्स, अपने भाई बंधुओं से, our views, अपने ही विचारों से, या फिर ऑल। तो we are told to hate our brothers, ये लाइन आपकी पोएम में दी हुई है। हमें अपने ही भाई बहनों से, क्योंकि पूरी दुनिया एक यूनिवर्सल ब्रदरहुड का रूप होना चाहिए, पोइट का ऐसा मानना है। वह पूरे देश, पूरी दुनिया के लोगों को आपस में ब्रदर्स मानता है। What are we doing to the earth, इस धरती के साथ हम क्या कर रहे हैं? पॉल्यूशन कर रहे हैं, प्लांटिंग ट्रीज, पेड़ लगा रहे हैं, केयर कर रहे हैं इसकी, या फिर ऑल। तो according to the poet we are doing pollution. हम यहाँ पर प्रदूषण फैला रहे हैं, चाहे वो वॉर से है, चाहे वो नदियों को हम पॉल्यूट कर रहे हैं, उसमें गंदगी बहा रहे हैं, चाहे वे पेड़ काट रहे हैं, कुछ भी किसी भी तरीके से हम कर रहे हैं, हम इस धरती में जो है कुछ ना कुछ नुकसान कर रहे हैं। What is outraging the innocence of air, जो एयर की प्योरिटी है, जो एयर की इनोसेंस है, प्योरिटी है, वह किससे दूषित हो रही है, कौन उसको वायलेट कर रहा है? Fire, dust, both A and B, या फिर नन ऑफ these. तो पोएट ने कहा है कि hells of fire and dust outraging the innocence of air. तो आपका सी ऑप्शन ए और बी दोनों सही है, क्योंकि जब युद्ध होते हैं तो उससे स्मोक, डस्ट ये रेज होती है और जिससे, अ, एयर पोल्यूट होती है। The innocence of dash that is our own, इसमें बात की गई थी कि जो हेल्थ ऑफ फायर और डस्ट है outrage the innocence of what, किस चीज़ की इनोसेंस को वायलेट करती है, पोल्यूट करती है, दूषित करती है, और वो चीज़ हमारी अपनी है। तो आपको बताना है कि वो वाटर है, एयर है, सोल है या लाइफ है। तो the innocence of air, air को पॉल्यूट करता है डस्ट और फायर, इसलिए आपका बी ऑप्शन करेक्ट आंसर है, the innocence of air that is our own.
Where do we all walk upon, हम कहाँ पर चलते हैं सब एक दूसरे के साथ मिलकर के, ये आपको बताना है। आपके ऑप्शन है ऑन द वाटर, में वाटर के ऊपर हम एक साथ चलते हैं, इन एयर हवा में चलते हैं, ऑन द अर्थ या फिर नन ऑफ these. पोइट समझाना चाहता है कि हम सब एक ही हैं, हम स्ट्रेंज या डिफरेंट नहीं हैं, क्योंकि हम सेम लैंड पे चलते हैं, सेम अर्थ पे हम अपने आप रहते हैं, निवास करते हैं। तो आपका सी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। और स्लीप एंड स्ट्रेंथ, आपके पोएम में एक लाइन है और sleep and strength, name the device used in this line. इस लाइन में क्या डिवाइस यूज की गई है ये बताना है आपको। तो आप लोगों को बहुत बार बता चुका हूँ कि जब सेम साउंड से कोई वर्ड एक ही लाइन में शुरू होता है तो उसमें एलिट्रेशन का यूज होता है। तो यहाँ पर देखिए और स्लीप एंड स्ट्रेंथ, तो सा सा की साउंड है, इसलिए इस लाइन में एलिट्रेशन का यूज किया गया है। बाकी जो ऑप्शंस हैं सिमिली, मेटाफर या फिर नन ऑफ these, ये करेक्ट आंसर नहीं है। War time is compared to dash season, तो इसमें जो वार टाइम है, जो बताया कि जो युद्ध का समय होता है वह बहुत भयानक होता है, तो इसमें युद्ध के समय को कंपेयर किया है तो किसके साथ, कौन से सीजन के साथ कंपेयर किया है ये बताना है। Rainy season, summer season, winter season या स्प्रिंग सीजन। तो वार टाइम को विंटर सीजन के साथ कंपेयर किया है और जिस लाइन में यह कंपेयर किया है वो लाइन हम कर चुके हैं, उसमें मेटाफर का यूज है। What is the meaning of defile? एक वर्ड आया डिफाइल कि we defile the human earth, हम ह्यूमन अर्थ को डिफाइल करते हैं, तो आपको डिफाइल का मीनिंग बताना है कि डिफाइल का क्या अर्थ है। ऑप्शन है आपके पास डेंजर, पोल्यूट, हेट, लव। तो डिफाइल का अर्थ होता है पोल्यूट करना, और इसमें कहा गया है कि हम अपनी लैंड को, अपनी अर्थ को पोल्यूट कर रहे हैं। तो यहाँ पर बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर है। What do we defile according to the poet? Poet के अकॉर्डिंग हम क्या चीज़ डिफाइल कर रहे हैं, क्या चीज़ हम पोल्यूट कर रहे हैं? स्काई, सन, अर्थ, नन। तो हम अर्थ को पोल्यूट कर रहे हैं क्योंकि हम इस अर्थ पे रहते हैं। गॉड ने, नेचर ने तो हमारे साथ कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया है, कोई भेदभाव नहीं किया है, but we are defiling, we are polluting the earth. Next question देखिए, what message does the poem no man are foreign convey? क्या मैसेज देती है ये पोएम हमें?
यूनिवर्सल ब्रदरहुड का, यूनिवर्सल इक्वालिटी का, यूनिवर्सल यूनिटी का, या फिर ऑल ऑफ द अबव। तो ये सभी messages poet conveys that the whole world is one, there should be oneness of mankind. इसलिए यूनिवर्सल ब्रदरहुड, यूनिवर्सल इक्वालिटी समानता होनी चाहिए, यूनिवर्सल यूनिटी, ये सभी होनी चाहिए। यही मैसेज पोइट इस पोएम में कन्वे करता है। तो आपका डी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। Who have created border, discriminations and countries according to the poet. Poet के अनुसार जो बॉर्डर्स हैं, जो सीमाएँ हैं या डिस्क्रिमिनेशंस हैं, भेदभाव हैं या कंट्रीज हैं, वो किसने क्रिएट किए हैं? गॉड, नेचर, पीपल देमसेल्व्स या नन। तो भगवान ने तो ऐसा कुछ नहीं किया, नेचर ने भी नहीं किया, लोगों ने खुद ही अपने आप ऐसा किया है। उन्होंने अपने बॉर्डर्स क्रिएट कर लिए हैं, अपने कंट्रीज बना लिए हैं, बाउंड्रीज बना ली है। तो ये आदमी खुद है। What do we do when we hate others? जब हम दूसरों से हेट करते हैं तो हम क्या करते हैं? वी डिफीट अदर्स, हम दूसरों को डिफीट करते हैं। वी बिकम सुपीरियर, हम सुपीरियर बन जाते हैं। वी हेट आवर सेल्स, हम अपने आप से ही हेट करते हैं। ऑल ऑफ द अबव या फिर ये सभी। तो पोइट ने कहा है if we hate others it means that we are going to hate ourselves, क्योंकि सभी लोग हमारे ब्रदर्स हैं, तो हम दूसरों से हेट करेंगे तो इसका मतलब है कि हम खुद से ही हेट कर रहे हैं। What things are common in all the people, सभी लोगों में क्या चीज कॉमन है? इस पोएम में बताया गया है कि all wake and sleep in the same way, all are born and brought up in same way, all breathe live and die in same way, या फिर ऑल ऑफ द अबव। तो क्या चीज कॉमन है ये बताना है। तो पोएट ने बताया है कि हम सभी एक तरह से सोते हैं, जागते हैं, हम सभी का जन्म होता है एक ही तरीके से, हमें हमारा पालन पोषण होता है, हम सांस लेते हैं, जीते हैं या मरते हैं, हम एक ही तरीके से ये सब काम होते हैं। तो ऑल ऑफ द अबव ये ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, a single body breathes beneath all dash. तो यहाँ पर अब ब्लैंक दिया हुआ है, आपकी पोएम की एक लाइन ली गई है। तो beneath all all shawls, uniforms, trees या फिर नन ऑफ दीज। तो बीनीथ ऑल यूनिफॉर्म्स की बात की गई है, जो डिफरेंट कंट्रीज के जो आर्मी पर्सन होते हैं वो पहनते हैं, उनकी बात यहाँ पर की गई है। तो beneath all uniforms.
How can we understand common life on every land? Every land हर देश में, हर कंट्री में हम कॉमन लाइफ को कैसे पहचान सकते हैं, कैसे समझ सकते हैं? By becoming powerful, by hating others, by living narrow thoughts या फिर ऑल ऑफ द अबव। तो पावरफुल होकर के भी नहीं समझ सकते या दूसरे से हेट करके भी नहीं। अगर हम अपने नैरो थॉट्स, जो हमारी संकीर्ण विचारधारा है, संकीर्ण विचार है, उनको छोड़ दें तो हम हर कंट्री के जीवन को समझ सकते हैं कि एक ही चीज़ कॉमन है, that is life. What causes war? War का क्या कारण है ये बताना है। लव, पावर्टी, हेट्रेड या रिलीजन। तो धर्म भी ऐसा नहीं करता कि युद्ध कराता है धर्म, पावर्टी भी नहीं, प्यार भी नहीं। तो ये हेट्रेड है, ये घृणा है, एक दूसरे से जेलसी है जो युद्ध का कारण बनती है। तो आपका सी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। To hate our brothers, brothers refers to, brothers एक वर्ड है, ये किसको रेफर करता है? फैमिली मेंबर्स को, चिल्ड्रन को, पीपल फ्रॉम अदर कंट्रीज या फिर नन ऑफ दीज। तो यहाँ पर ब्रदर्स से हमारा आ, आ, मतलब है पीपल फ्रॉम अदर कंट्रीज, दूसरे देशों के जो लोग हैं वे भी हमारे ब्रदर्स हैं। और पॉइंट कहना चाहता है कि to hate our brothers it means that we are hating our selves, कि अगर हम अपने ब्रदर्स से हेट करेंगे तो इसका मतलब है हम खुद से हेट कर रहे हैं। तो यहाँ पर सी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करते हैं, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना मत भूलिएगा। आइए करते हैं last question. According to the poet that dash should not be supported, किस चीज़ को सपोर्ट नहीं किया जाना चाहिए? लव को, यूनिवर्सल ब्रदरहुड को, वॉर को या पीस को? तो प्यार और यूनिवर्सल ब्रदरहुड और पीस को तो सपोर्ट किया जाना चाहिए, इनका तो फेवर करना चाहिए। वॉर एक ऐसी चीज़ है जिसको हमें सपोर्ट नहीं करना चाहिए। आई होप आपको सभी MCQ समझ में आ गए होंगे। आप रेड बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियोज के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें, और कमेंट बॉक्स में कमेंट अवश्य करें ताकि आपके कमेंट मुझे मोटिवेशन देते रहें और मैं आपके लिए और भी अच्छे से अच्छी वीडियोज बनाता रहूं। Thank you, have a nice time.